आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं प्यारे बच्चों डी डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन क्षेत्र दिल्ली की कार्य पत्रिका संख्या सैंतालीस के बारे में, ठीक है। और जो है बेटा मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की ये worksheet है Class 6 की। आज की डेट क्या है, तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस। प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। और इस कार्यपत्रिका को प्रारंभ करने से पहले बता दूं कि आप सभी डेली और वीकली बहुत सारे प्राइसेस को हमारे यहाँ जीत सकते हो। बस उसके लिए आपको करना क्या होगा, वीडियो को करना होगा लाइक, चैनल को बेटा करना होगा subscribe, ठीक है। फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट करना होगा और साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करना होगा। अगर आप ऐसा करते हो तो जो तीन बच्चे सबसे अच्छे कमेंट करेंगे उन्हें मिलेगा डेली विनर का प्राइज़, और जो बच्चे ये काम पूरे वीक करते हैं उन्हें वीकली विनर का प्राइज़ मिलता है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है बेटा लेट्स रिकॉल परपेंडिकुलर लाइन। चलिए अब परपेंडिकुलर लाइन के बारे में सीखते हैं। तो two lines which intersect each other at right angle, दो लाइन जो इंटरसेक्ट करती हैं एक दूसरे को राइट एंगल लाइन पर, ठीक है, एंगल पर 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए, यानी कि परपेंडिकुलर लाइन कहलाती हैं, ठीक है। A line segment letter L, जैसे कि लेटर एल होता है, ठीक है, जो राइट एंगल होता है, और कॉर्नर्स ऑफ बुक, जो बुक का कॉर्नर्स होते हैं वो, और इसके बाद क्या हो गया बेटा, पेपर हो गया, ठीक है। इसके बाद क्या हो गया आपका, पेपर्स के भी कॉर्नर्स को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो परपेंडिकुलर लाइन है आपको यहाँ पर दिखेगी, ठीक है बेटा। इसमें देखोगे आप तो दिखेगा क्या, यहाँ पर एक लाइन है इस तरीके से और ये एक लाइन है, तो ये वाली लाइन इसके वाली लाइन पर क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी और 90 डिग्री का एंगल बना रही है, और लेटर एंगल जो एल है ये भी आपका 90 डिग्री का एंगल बनाता है। इसके बाद आपकी जो चादर होती है, घर की जो बेडशीट होती हैं, उसके जो साइड्स होते हैं वो भी 90 डिग्री बनाते हैं, वो भी एक दूसरे पर परपेंडिकुलर होते हैं। तो draw a perpendicular line at given on point on a line. जब कोई परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ करना हो, जब कोई पॉइंट क्या हो लाइन पर दिया गया हो, रूलर और सेट ऑफ स्क्वायर से कैसे ड्रॉ करोगे, तो देखो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले एक ड्रॉ कर लेते हैं एल लाइन और उस पर मार्क कर लेते हैं क्या, पॉइंट पी। जैसे पॉइंट पी या जो पॉइंट आपका गिवन हो वो मार्क कर लोगे। उसके बाद ब्रिंग करोगे रूलर को और सेट ऑफ स्क्वायर को, और दोनों को क्या करोगे बेटा, इस तरीके से रखोगे। जैसे यहाँ पर देखो रखा हुआ है, ठीक है, ये नीचे रखी है स्केल, इसके ऊपर सेट ऑफ स्क्वायर रखा है और पी पॉइंट से बिल्कुल देखो यहाँ पर टच होता हुआ आपको नजर आएगा, ठीक है। ये देखो इस जगह पर आपको देखा हूँ, अगर मैं बड़ा करके तो ये देखो यहाँ पर सेट ऑफ स्क्वायर का ये जो एज है यहाँ पर सेट बिल्कुल टच करते हुए आ रहा है। फिर उसके बाद ड्रॉ कर लेंगे पी क्यू, Help of set of square and ruler. P Q जो होगी वो इस लाइन एल पर क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी और पी क्यू परपेंडिकुलर एल बोल सकते हैं। इसके बाद क्या है, ड्रॉ करना है एक परपेंडिकुलर लाइन किस पर, आ, अगर मान लो किस पर ड्रॉ करना है, हमें ड्रॉ करना है और with the help of ruler and compass, किसकी मदद से, रूलर और कंपास की मदद से। तो कैसे करोगे, तो फिर वही चीज़ ड्रॉ कर लो एक लाइन एल और उस पर पॉइंट ले लो पी। फिर उस पॉइंट पी लेने के बाद आपको करना क्या है, आपको प्लेस करना है कंपास को किस पर, पॉइंट पी पर, ठीक। और पॉइंट पी पर कंपास को प्लेस करने के बाद सेंटर रेडियस मान लो इसको और दो आर्क लगाओ, एक आर्क इधर लगा दो, एक आर्क इधर लगा दो, जो क्या बना देंगे बेटा, जो बना देंगे ए बी। क्या बनाएंगे, ए बी बनाएंगे। अब सेम रेडियस से आर्क लगा दो, ठीक है, कहाँ पर, ए से अबव में, ठीक है, सेम रेडियस से देखो ए से एक आर्क लगाए यहाँ पर, ठीक है, और उसी पॉइंट को उसी रेडियस से क्या करो, बी पॉइंट से एक आर्क ऐसे लगा दो। फिर क्या आपको दिखेगा, री टैप द बी, ठीक है, एंड कट क्यू। अब ये जो दोनों आर्क आपस में कट होंगे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ना, एक आर्क कहाँ से लग रहा है, देखो यहाँ पर एक ए से लग रहा है ऐसे, और दूसरा आपको यहाँ से लगाना है यही आर्क इधर वाला। फिर जहाँ दोनों एक दूसरे को कट कर रहे होंगे वो क्या बन जाएगा, क्यू बन जाएगा। और इस क्यू को क्या कर देना है बेटा, मिला देना है पी से, और ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है, एल पर पी क्यू। अब देखो अगला क्या है, अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करना हो और वो क्या हो, उसका जो पॉइंट हो वो आउटसाइड हो, लाइन के बाहर हो, तो रूलर कंपास की मदद से कैसे करोगे, पहले एक लाइन एल ड्रॉ कर लो और कहीं बाहर पर क्या कर लो, पॉइंट पी ले लो। अब ये जो पॉइंट पी होगा उसे ड्रॉ करो सेमी सर्कल। अब वहाँ से क्या करो बेटा, इस पॉइंट पी से आपको क्या करना है, देखो आपको यहाँ पर दिखने को मिलेगा, इस पॉइंट पी पर रखोगे इस तरीके से अपनी टिप को, और यहाँ से एक सेमी सर्कल इस लाइन पर काटो और एक इस लाइन पर काटो, ठीक है, सेमी सर्कल ड्रॉ करने की कोशिश करो। उसके बाद क्या करना है आपको, जब ये चीज़ ड्रॉ हो जाए अब वहीं से क्या करो, ईच ए और बी पॉइंट से सेम साइड से जो उसके अपोजिट साइड पर जाओ, ठीक है। अब देखो पी पॉइंट ऊपर था तो इसके अपोजिट साइड नीचे हम गए, एक आर्क यहाँ लगा रहे हैं और एक आर्क क्या कर रहे हैं, इस साइड लगा रहे हैं, ठीक है। दोनों साइड क्या कर रहे हैं, आर्क लगा रहे हैं, और इसके बाद जैसे क्या कर रहे हैं, पी क्यू को मिला दे रहे हैं, और ये क्या हो गया, पी क्यू लाइन परपेंडिकुलर हो गई एल पर, ठीक है। पी क्यू लाइन क्या हो गई, परपेंडिकुलर हो गई एल पर, ठीक। चलिए देखते हैं क्या दिया गया है। पहला को देखिए बोला गया है ड्रॉ करना है एक लाइन सेगमेंट जो क्या होगी, पी एम होगी, और आर को आर पॉइंट लेना है कहाँ पर, ऑन इट, उस लाइन सेगमेंट पर आर को ले लो और ड्रॉ कर लो परपेंडिकुलर एम एन, ठीक है, एक एम एन परपेंडिकुलर को ड्रॉ कर लो जो इस लाइन सेगमेंट से क्या हो, passing, line segment passing through point R, जो लाइन सेगमेंट होगी वो आर से पास होनी चाहिए।
तो देखिए बच्चों, इसका solution कैसे करेंगे, मतलब इसका डायग्राम कैसे बनेगा। आप सबसे पहले क्या करोगे, एक लाइन ड्रॉ कर लो, ठीक है, सेवन सेंटीमीटर की। कितने सेंटीमीटर की? सेवन सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट को ड्रॉ करो, ठीक है, जो सेवन सेंटीमीटर का हो, इसे मान लो हमने ए बी नेम दे दिया। क्या दे दिया? ए और बी नेम दे दिया, ठीक। क्या नेम दिया है बेटा इनको? इनको नेम दिया है ए और बी। फिर इस पॉइंट ए से क्या करो, इस पॉइंट ए से बेटा, ठीक है, आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है एक लाइन सेगमेंट सेवन सेंटीमीटर की। फिर बेटा आप इसमें नापना है इस लाइन को, और जहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव आए, जहाँ पर थ्री पॉइंट फाइव आए उस जगह पर पॉइंट लगाओ, ठीक। और जो ये पॉइंट लगेगा, इस पॉइंट को हम क्या मान लेंगे बेटा, इस पॉइंट को मान लेंगे आर। क्या मानेंगे बेटा? आर मानेंगे, ठीक है। अब क्या करना है इसके बाद आपको, अब देखो, अब आपको लेनी है डिस्टेंस, ठीक है, अपने कंपास में डिस्टेंस ले लो इस आर पर रखकर यहाँ से, फिर उसी को ए पॉइंट पर रखो कंपास को, और इस कंपास को यहाँ पर एक आर्क लगाओ, ऊपर साइड एक ऐसे आर्क लगेगा, एक नीचे ऐसे ही साइड आर्क लगेगा। फिर बी पॉइंट से एक आर्क लगाओगे, ठीक है, ऊपर साइड, और एक बी पॉइंट से आर्क लगाओगे कहाँ पर, नीचे साइड। और ये जो आर्क लगेंगे ये होते हुए बेटा आर से क्या है, आपस में आएंगे, टच होंगे, ठीक है। ये क्या होंगे बेटा आपस में, ये आर्क बिल्कुल टच हो रहे होंगे, ठीक है। और जब ये आर से टच होते हुए आएंगे तो यही क्या बन जाएगी, एम एन बन जाएगी। ये एम मान लो हो गया और ये क्या हो गया, एन हो गया। इस डायग्राम को आप बना लोगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या दिया गया है, प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो में बेटा बोला गया है इसके अंदर कि आपको क्या करना है, ड्रॉ करना है एक लाइन सेगमेंट जो दस सेंटीमीटर की हो, और टेक करना है एक पॉइंट एस को जो आउटसाइड हो उसके बाहर। फिर परपेंडिकुलर एक्स वाई इस पर क्या कर देना है, ड्रॉ कर देना है। परपेंडिकुलर एक्स वाई क्या कर देना है, इस पर ड्रॉ कर देना है। क्या करना है बेटा, परपेंडिकुलर एक्स वाई आपको ड्रॉ कर लेना है। और लाइन सेगमेंट, ठीक है, on the line segment S from S, ठीक है, जो एस से होते हुए आपका जाएगा, ठीक है। चलो इसको ड्रॉ करते हैं। देखो सबसे पहले यहाँ पर एक पॉइंट, स्टेप नंबर वन क्या करोगे, एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करो, ठीक है, जो कि कितनी होगी बेटा आपकी, दस सेंटीमीटर की होगी। तो हमने सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करा जो कितनी है, दस सेंटीमीटर की है, और इस लाइन पर एक पॉइंट एस ले लिया। क्या ले लिया बेटा, इस लाइन पर एक पॉइंट एस ले लिया, ठीक। और ये जो लाइन है ये क्या है बेटा, एम एन लाइन है। कौन सी लाइन है, एम से एन लाइन है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक कंपास लेना है, ठीक है, कंपास लेना, उसकी टिप को पी पर रखना और पी से क्या करना, एन, पी से एन तक आना। कहाँ तक आना है बेटा, P से एन तक की डिस्टेंस को नाप लेना, P से एन तक की रख के डिस्टेंस नापना। अब जो डिस्टेंस आएगी बेटा P से एन तक की, ठीक है, उसी डिस्टेंस के क्या कर देना, जो आपका M और N लाइन है, M लाइन से एक नीचे आर्क लगाना और एक आर्क N लाइन से लगाना, और उसके बाद क्या कर देना बेटा, इस M और N लाइन को P से मिला देना, और ये क्या हो जाएगी P क्या, ये जो S पॉइंट है, S पॉइंट, इस P को हमने क्या माना हुआ है, S माना है, तो S से मिला देना, ये एस क्यू बन जाएगी, ठीक है। और ये डायग्राम बनेगा, यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ S हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा Q, यहाँ M होगा और यहाँ N होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आशा करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे देखिए क्या बोला गया है, Reena in order to reach her home from the market, Reena को ये ऑर्डर दिया गया कि आप मार्केट से घर जाओगे। Firstly went straight toward east, ठीक है, सबसे पहले तुम ईस्ट की तरफ जाओगी, देन नॉर्थ की तरफ जाओगी, ठीक है। फिर क्या कहा गया, ईस्ट और नॉर्थ का एंगल आपसे पूछा जा रहा है। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, through the which angle she turn toward north, ठीक है, टूवर्ड नॉर्थ, एंड बोला जा रहा है किस एंगल से वो नॉर्थ में टर्न हुई है, और उसके बाद and which form of line are formed. तो बेटा हम क्या है, सबसे पहले इस प्रश्न का मैं सॉल्यूशन आपको अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है, डायरेक्शन के थ्रू। ठीक है बेटा, ये मैंने डायरेक्शंस लिख दिए हैं, आप समझो। उन्होंने बोला रीना को ऑर्डर किया गया सबसे पहले वो ईस्ट में जाए, ईस्ट में जाने के बाद वो किधर की ओर मुड़ जाए, वो मुड़ जाए नॉर्थ की ओर और सीधे चले। तो जब ईस्ट से वो नॉर्थ की ओर गई तो कैसा यहाँ पर एंगल बन रहा है, तो ये राइट एंगल बन रहा है। कैसा एंगल है, राइट एंगल है बेटा, ठीक है। तो डायग्राम आपको समझ में आ गया होगा, समझ में आ गया ना डायग्राम, अब अच्छे से आपको क्लियर हो रहा होगा। और किस तरीके की लाइन बना रही है, तो चलिए ये दोनों चीज़ें जो है हम आपको बताते हैं। तो बेटा सबसे पहले आपको क्या बनाना है, एक डायग्राम बनाना है। तो डायग्राम बनाओ इस क्वेश्चन के आंसर के लिए इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ लिख दो 90 डिग्री, ठीक। अब इसके बाद सुनो मेरी, यहाँ पर पूछा गया पहला question, through which angle she turn, कितने एंगल पर वो टर्न हुई, तो लिखो सी टर्न। अब लिखो इसका आंसर बेटा, she turn, she turned toward north, toward north at angle 90 degree, ठीक है। ये आंसर नोट डाउन करो पहला, ठीक है, पहला पॉइंट ये नोट डाउन आपको करना है। इसके बाद क्या लिखना है, इसके बाद आगे लिखो, ठीक है। इसके बाद which type line they form, तो जिसने कैसी लाइन बनाई होगी बेटा, तो परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है, लिखो, लिखो परपेंडिकुलर, पॉइंट लगा के लिखना। उसके बाद परपेंडिकुलर लाइन, परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है, परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है, perpendicular line will be formed, ठीक है, बनी। तो ये किसका आंसर हो गया, क्वेश्चन नंबर थ्री का। अगला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है। अगला क्वेश्चन दिया गया है which type line and angle formed by the line segment of bedsheet और पेपर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एंगल कैसा है, एंगल लिख दो राइट एंगल, राइट एंगल, ठीक है। और लाइन कैसी है, तो लाइन है हमारी, एरो लगा के लिख देना perpendicular, P E R P E N D I C U L A R, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का। आगे आपकी worksheet होती है यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद बच्चों।